मिथुन रासी वालों का शापताहिक रासी फल यानि की 13 जनवड़ी 2020 से 19 जनवड़ी 2020 के बीच का रासी फल तो नमशकार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मिथुन एस्पेशल में तो आईए आज का वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से आपके इस सब्ताह के बारे में तो वीडियो को आप पूरा देखें एसकीप कहीं भी न करें क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपके लिए इस सब्ताह का उपाई भी है जिस उपाई को फॉलो करके आप इस सब्ता को बेहतर बना सकते हैं तो अब हम आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहला है आपका बेपार यानि कि आपका कामकाज दोस्तो कामकाज के लिहाद से आपका समय बेहतर रहेगा अच्छा रहेगा अगर इस सब्ता में आपके बॉस या आपके सिनियर आपको कोई महतवपूर्ण जिम्मेदारी देते हैं आपको कोई ऐसा काम देते हैं जो काम उनके लिए बहुत महतवपूर्ण हो बहुत आवश्यक हो उस कार्ज को आप सही से पूरा कर दें और कुछ ऐसे पूरा करें ताक अगर आप परिश्रम करती हैं तो अगर परिश्रम से आप पीछे नहीं हटेंगे तो आपका ग्रह आपको पूरा सपोर्ट करने वाला है इसके बाद है आपका धनसंपत्ति दोस्तों इस सप्ता में आपके पास पैसे रहेंगे और उन पैसों को कहां खरच करना है ये तएई आपको करना पड़ेगा अगर आप पैसे का महत दोगे पैसे को आप सही से रखोगी तो आपका समय बहतर होगा और उस पैसे की माध्यम से इस सब्ता में अगर आप कुछ नया करना चाहते हैं तो आप पैसे लगाएं और कुछ नया करने का प्रयास करें फाइदा आपको अवश्च मिलेगा तो साथ में आप एक वाद का ध्यान रखें कि इस सब्ता में आपको पैसे का दुरुपयोग नहीं करना है आपके पास जो पैसे रहेंगे उस पैसे को आपको बचा कर भी रखना है और फाल्तू की चीज़ों में पैसा खर्च भी नहीं करना है इसके बाद है आपका प्रेम शंबंद है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी लब स्टोरी सही रहे आप दोनों में बाधा नहीं आए तो बस आपको करना ये है कि अपने प्रेमी को आपको इग्नौर नहीं करना है वो आपसे जो करने को बोले आपको वही करना है उनके बातों को आपको नहीं काटना है वो जो बोले जैसा बोले आप वहीं करते हो तो आपका प्रेम शम्बंद सहीर हेगा और अगर मौका मिले तो अपने प्रेमी के साथ इस सब्ता में आप कहीं घूमने भी जाओ अगर अपने प्रेमी के साथ आप कुछ पल बिताते हैं तो इसका फाइदा आपको देखने को अवश्ची मिलेगा लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसे आप लाइक कर दे और शाथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दे घंडे को ओल पे आउन कर ले और वीडियो को पुरा देखने के बाद आप अर जगा फैलादे सेयर कर दे ताकि आपके शाथ साथ बांकी लोग भी इस वीडियो का फाइदा उठा सके इसके बाद आता है आपका बैबाहिक जीवन दोस्तों इस सब्तह में आपके और आपके जीवन साथी के बीच थोरा बहुत नोक जोक होते रहेगा छोटी मोटी बातों पर आप दोनों में जगरा होगा लेकिन वो जगरा ज्यादा महतो नहीं रखेगा आप दोनों में प्रेम भी बढ़ते रहेगा और रिस्तों में गहराई आते रहेगी मधुरता आते रहेगा तो अब जानते हैं आपकी उपाई के बाड़े में कि आखिर आप क्या उपाई करेंगे तो आपका स समय बेहतर होगा दोस्तों उपाई यह है कि इस सक्ता हमें डेली सुबह की समय अशनान ध्यान करने के बाद आप अपने इस्टदेव की पूजा करें पूरे मन से पूरे दिल से अपने पूजा से इस्टदेव को आप खुस कर लें तो आपका समय बेहतर रहेगा बाधाएं न मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसी आराम